Hello friend, welcome to another video. तो फ्रेंड, आज के वीडियो में हम एनालिसिस करेंगे tata power के स्टॉक को। तो फ्रेंड, सबसे पहले कंपनी के बिजनेस को समझ लेते हैं। अगर मैं tata power के बिजनेस को देखूं तो tata power का जो बिजनेस है मेनली है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करना और इसको डिस्ट्रीब्यूट करना और इसका ट्रांसमिशन करना। साथ में जो स्टॉक है ये रिन्यूएबल फील्ड के क्षेत्र में भी काम कर रहा है, मीन्स ये रिन्यूएबल एनर्जी को जनरेट कर रहा है। साथ में कंपनी ने 2025 तक 1 लाख चार्जिंग स्टेशन बनाने के बारे में सोचा है और साथ में कंपनी बना रही है solar roof and solar plant. तो फ्रेंड, कंपनी का बिजनेस इस प्रकार से है। फ्रेंड, अगर मैं कंपनी की बात करूं, जब से ये लिस्ट हो रखी है तब से लेके इसने अभी तक अपने इन्वेस्टर को मल्टी बैगर रिटर्न जनरेट करके दे दिया है। तो फ्रेंड, अगर मैं पिछले 5 ईयर की बात करूं तो 5 ईयर में भी इस स्टॉक ने 226% का रिटर्न जनरेट करके दिया है। तो फ्रेंड, अगर मैं पिछले 1 ईयर की बात करूं तो 1 ईयर में इस स्टॉक ने अपने इन्वेस्टर को अप्रॉक्स 7% का रिटर्न जनरेट करके दिया है। तो फ्रेंड, आज के वीडियो में हम कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस और टेक्निकल एनालिसिस करेंगे। तो सबसे पहले हम कंपनी का फंडामेंटल देखते हैं। फंडामेंटल में अगर मैं कंपनी का मार्केट कैप देखने जाऊं तो कंपनी का मार्केट कैप निकल के आ रहा है 78,222 करोड़ का। अगर मैं कंपनी का पी रेशियो देखने जाऊं तो ये निकल के आ रहा है 22.25 का। अगर मैं कंपनी का पीबी रेशियो देखने जाऊं तो पीबी रेशियो निकल के आता है 2.72 का। अगर मैं इंडस्ट्री पी देखूं तो इंडस्ट्री पी निकल के आ रहा है 15.89 का। तो फ्रेंड, हम कह सकते हैं कि कंपनी का स्टॉक इंडस्ट्री पी से थोड़ा ऊपर ट्रेड कर रहा है। अगर मैं कंपनी के ऊपर कर्ज की बात करूं तो कंपनी के ऊपर कर्ज भी है। अगर मैं रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करूं तो रिटर्न ऑन इक्विटी निकल के आ रहा है अप्रॉक्स 11.50% का। अगर मैं अर्निंग पर शेयर देखने जाऊं तो ये निकल के आता है 11 का। अगर मैं डिविडेंड यील्ड देखने जाऊं तो डिविडेंड यील्ड निकल के आ रही है 0.82% की। अगर मैं बुक वैल्यू देखने जाऊं तो ये निकल के आती है 19 की। अगर स्टॉक की फेस वैल्यू देखने जाऊं तो ये निकल के आ रही है 1 की। तो फ्रेंड, अब हम कंपनी का फाइनेंशियल चेक करते हैं। फाइनेंशियल में सबसे पहले कंपनी का रेवेन्यू देखते हैं, वो भी क्वार्टरली। तो फ्रेंड, अगर मैं क्वार्टरली रेवेन्यू देखने जा रहा हूँ तो हम कह सकते हैं कि कंपनी की क्वार्टरली ग्रोथ अप्रॉक्स सेम बनी हुई है। तो फ्रेंड, अगर मैं प्रॉफिट देखने जाऊँ क्वार्टरली तो मुझे लगातार यहाँ पे प्रॉफिट में ग्रोथ देखने के लिए मिल रही है। तो फ्रेंड, अगर मैं ईयरली रेवेन्यू देखने जाऊँ तो ईयरली रेवेन्यू में मुझे शानदार ग्रोथ देखने के लिए मिल रही है। अब मैं अगर कंपनी का प्रॉफिट देखूँ ईयरली तो लगातार मुझे यहाँ पे ईयरली प्रॉफिट देखने के लिए मिल रहा है। तो फ्रेंड, अप्रॉक्स 2019 में कंपनी 2730 करोड़ के आसपास कमाती थी, लेकिन करंट टाइम में कंपनी का प्रॉफिट 3810 के आसपास हो गया है। तो फ्रेंड, अब हम करेंगे कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न को चेक। तो फ्रेंड, मैंने आपके सामने कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न लगा दिया है। हम यहाँ पे प्रीवियस फाइव क्वार्टर के शेयर होल्डिंग पैटर्न को चेक करते हैं। अगर मैं प्रमोटर की क्वांटिटी देखने जाऊँ तो प्रमोटर की क्वांटिटी बिल्कुल सेम बनी हुई है। अगर मैं एफआई वालों की क्वांटिटी देखने जाऊँ तो एफआई धीरे धीरे करके अपनी क्वांटिटी इस शेयर में बढ़ा रहे हैं। अगर मैं डीआई वालों की क्वांटिटी देखने जाऊँ तो डीआई भी इस शेयर में अपनी क्वांटिटी बढ़ा रहे हैं। अगर मैं गवर्नमेंट की क्वांटिटी देखूँ तो गवर्नमेंट की क्वांटिटी बिल्कुल सेम बनी है। अगर मैं पब्लिक की क्वांटिटी देखने जाऊँ तो पब्लिक धीरे धीरे करके इस शेयर से अपनी पोजीशन कम कर रही है। तो फ्रेंड, हमारे लिए ये अच्छी बात है, एफआई और डीआई दोनों मिलकर इस शेयर में अपनी पोजीशन बढ़ा रहे हैं। तो फ्रेंड, अब आगे हम कंपनी का टेक्निकल एनालिसिस करेंगे। तो फ्रेंड, मैंने आपके सामने tata power का वीकली चार्ट लगा दिया है। अगर मैं स्टॉक की प्राइस देखने जाऊं तो स्टॉक की प्राइस देखने के लिए मिल रही है 244 के आसपास। तो फ्रेंड, जिस प्राइस पर भी स्टॉक ट्रेड कर रहा है, अप्रॉक्स यही प्राइस टू ईयर पहले नवंबर 2021 में हुआ करती थी। तो फ्रेंड, शेयर को अप्रॉक्स टू ईयर गुजर गया है, लेकिन शेयर की प्राइस बिल्कुल सेम वैल्यू पे है। तो फ्रेंड, अगर आप यहाँ पे पोजीशन बनाने के बारे में सोचते हैं, आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा कि शेयर के लिए पहले ये ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस की तरह काम करती थी, लेकिन करंट टाइम पे शेयर के लिए ये ट्रेंड लाइन सपोर्ट की तरह काम कर रही है। तो फ्रेंड, अगर मैं यहाँ पे देखने जाऊँ, आपको देखने के लिए मिलेगा कि शेयर एक ही जोन में ट्रेड कर रहा है अप्रॉक्स टू ईयर से। तो फ्रेंड, जब भी शेयर अपने सपोर्ट के आसपास आता है तो शेयर में यहाँ से बाइंग आती है, और जब शेयर अपने रेजिस्टेंस पर आया है तो उसके बाद शेयर में सेलिंग देखने के लिए मिल गई है। तो फ्रेंड, अगर मैं आपको यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करके दिखाऊं तो शेयर के लिए ये लाइन ने भी काफ़ी बार रेजिस्टेंस की तरह काम किया, लेकिन करंट टाइम पे शेयर ने इसको ब्रेकआउट कर दिया। अब ब्रेकआउट करने के बाद शेयर इसी लाइन के आसपास सपोर्ट लेते हुए दिख रहा है। तो फ्रेंड, अगर मैं यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनाऊँ तो आपको देखने के लिए मिलेगा कि शेयर एक कप एंड हैंडल की फॉर्मेशन कर रहा है। अगर शेयर कप एंड हैंडल की फॉर्मेशन करता है तो शेयर को यहाँ पे सपोर्ट लेना होगा और उसके बाद शेयर में यहाँ से रिवर्सल आ सकता है। तो फ्रेंड, अगर आप यहाँ पे पोजीशन बनाते हैं तो यहाँ पे बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा कि यहाँ पे शेयर के लिए हंड्रेड डेज़ का मूविंग एवरेज का सपोर्ट भी है। अगर इससे पास्ट में यहाँ पे देखने जाऊँ, शेयर ने अप्रॉक्स हंड्रेड डेज़ के मूविंग एवरेज पे यहाँ पे भी सपोर्ट लेते हुए दिख रहा है। तो करंट टाइम पे आपको बता दिया मैंने, यहाँ पे कप एंड हैंडल की फॉर्मेशन भी हो रही है और यहाँ पे शेयर को हंड्रेड डेज़ का मूविंग एवरेज का सपोर्ट भी मिल रहा है। तो फ्रेंड, जब कप एंड हैंडल की फॉर्मेशन यहाँ से हो जाएगी तो उसके बाद शेयर में आपको अच्छे खासे यहाँ से टारगेट देखने के लिए मिल सकते हैं। तो फ्रेंड, अगर आप करंट टाइम पे शेयर में पोजीशन बनाने के बारे में सोच रहे हो तो यहाँ पे अपनी क्वांटिटी का 50% बाई करके चलिए फ्रेंड। अगर शेयर में यहाँ से गिरावट हो जाती है तो उसके बाद आपको नेक्स्ट सपोर्ट शेयर के लिए 210 की प्राइस के आसपास देखने के लिए मिलेगा, तो आपको फिर से यहाँ पे शेयर में पोजीशन बनानी होगी।
तो फ्रेंड अगर कप एंड हैंडल की फॉर्मेशन जब शेयर में हो जाती है तो फ्रेंड आपका जो टारगेट रहेगा जो कप की बिल्कुल नीचे वाली गहराई के बराबर रहेगा। अगर मैं आपको कप एंड हैंडल का टारगेट बताऊं फ्रेंड यहाँ से, तो अप्रॉक्स आपको यहाँ पे 90 पॉइंट ऊपर टारगेट मिलेगा। तो मैं आपको टारगेट बता देता हूँ कप एंड हैंडल की फॉर्मेशन के बाद। तो फ्रेंड कप एंड हैंडल की फॉर्मेशन के बाद जो शेयर में आपका जो टारगेट रहेगा अप्रॉक्स रहेगा 360 की प्राइस के आसपास। तो फ्रेंड मैंने साथ में यहाँ पे आरएसआई इंडिकेटर का यूज़ भी किया है, तो आपको आरएसआई इंडिकेटर में आरएसआई 54 के आसपास देखने के लिए मिलेगी। तो फ्रेंड अगर शेयर की प्राइस में यहाँ से रिवर्सल आ जाता है तो ये आरएसआई ऊपर की ओर चली जाएगी। अगर शेयर की प्राइस में यहाँ से करेक्शन आ जाता है तो शेयर की आरएसआई अप्रॉक्स 30 के आसपास आ जाएगी। उस टाइम पे शेयर की प्राइस होगी 210 के आसपास। तो फ्रेंड अगर मैं आपको आरएसआई इंडिकेटर की बैक टेस्टिंग करा के दिखाऊं तो आपको देखने के लिए मिल रहा है वीकली चार्ट पे जब भी शेयर की आरएसआई नीचे आती है 30 के आसपास, उसके बाद शेयर में रिवर्सल ज़रूर देखने के लिए मिल सकता है। तो फ्रेंड अगर आप शेयर में करंट टाइम पे भी पोजीशन बनाते हैं तो आपका टारगेट मैंने आपको बता रखा है यहाँ से 360 का रहेगा। तो आपको इस प्रकार से इस शेयर में अप्रॉक्स यहाँ पे 50% का प्रॉफिट देखने के लिए मिल सकता है। फ्रेंड अगर आपने करंट टाइम पे भी पोजीशन बना रखी है शेयर में, तो अगर कप एंड हैंडल की फॉर्मेशन हो जाती है तो यहाँ से शेयर में आपको अप्रॉक्स 50% का प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा। अगर फ्रेंड आप शेयर में कुछ टाइम के लिए ट्रेड करने के लिए आते हैं तो आपका जो टारगेट रहेगा शेयर में अप्रॉक्स रहेगा 280 का। तो इस प्रकार आपको इस शेयर में यहाँ पे फर्स्ट टारगेट में 16% का प्रॉफिट देखने के लिए मिल सकता है। तो फ्रेंड अगर मैं आपको इसके बाद नेक्स्ट टारगेट बताऊं तो नेक्स्ट टारगेट में आपको शेयर में अप्रॉक्स यहाँ पे 23% का प्रॉफिट हो जाएगा और आपका टारगेट होगा 300 के आसपास। तो फ्रेंड अगर आप शेयर में पोजीशन बनाने के बारे में सोच रहे हो तो एक बार खुद की रिसर्च करिए, चाहे तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी कंसर्न कर सकते हैं। तो फ्रेंड जल्दी ही मिलते हैं एक बार न्यू वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।